एक दिन के लिए मैंने फ़ोन को यूज़ किया एंड काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स मिली। जो मेरे पास यूनिट थी उसमें कुछ दिक्कत हो गई थी। एग एन एस एमुलेटर को ट्राई कर रहा था, सो उस दौरान पता नहीं क्या हुआ, वो काफ़ी गर्म हो गया और उसके बाद उसकी डिस्प्ले काम करना बंद कर गई। सो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन थी, साथ में एग एन एस चल रहा था, ओवरलोड हुआ या जो भी हुआ, उसकी डिस्प्ले काम करना ही बंद कर गई, एकदम हैंग हो गया था फ़ोन। तो मेरे को वो रिटर्न करना पड़ा। बाकी उसमें मैंने कुछ एमुलेटर ट्राई करके देखे थे, तो हल्का फुल्का आइडिया आपको दे देता हूँ परफॉर्मेंस का। एग एन एस के लिए तो बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स मिलेंगी। अधिकतर गेम उसमें क्रैश हो जाती हैं, बहुत सारी बग एंड ग्राफिक ग्लिच आपको फेस करनी पड़ेंगी। जो AetherSX2 है उसमें गेम ठीक ठाक चल जाती है लो रिजोल्यूशन पर। छोटी मोटी गेम जो है उनको हाई रिजोल्यूशन पर आप ट्राई कर सकते हो, वो बढ़िया चल जाती है। god of war one X पर ही चलती है और उसमें काफ़ी फ्रेम फ्लक्चुएट होता है। F P S skip use करके उसमें खेला जा सकता है। फ्यूचर ऑप्टिमाइजेशन में मे भी थोड़ी बहुत और इम्प्रूवमेंट हो जाए और ठीक से चल पाए। बाकी एमुलेशन के लिए इतना बढ़िया डिवाइस मेरे को नहीं लगा, उसमें दिक्कत हो गई इसलिए मैंने रिटर्न किया। पर जो ये परफॉर्मेंस मैंने उसकी देखी उसी वजह से मैं उसको दोबारा ऑर्डर नहीं करूँगा। अगर मैंने ये नहीं देखा होता कि कैसी परफॉर्मेंस है तो शायद मैं दोबारा से उसको ऑर्डर करता एंड फ्यूचर में आपको उसके रिव्यू मिल जाते, पर अब नहीं मिलेंगे। अब मैं दूसरा डिवाइस लेने वाला हूँ। दो डिवाइस लूँगा, एक बजट सेगमेंट वाला और एक स्नैपड्रैगन 870 के साथ। जो बजट वाला डिवाइस है वो फोर जेन वन के साथ आएगा, तो गैस कर सकते हो कौन सा डिवाइस होगा। एंड जो दूसरा डिवाइस है वो स्नैपड्रैगन 870 वाला होगा। उसमें दो डिवाइस हैं, उनमें से एक मैं ऑर्डर करूँगा, पोको एफ फोर करूँगा या फिर Realme G T Neo three T. जहाँ तक मैं Realme वाला ही चूज़ करूँगा क्योंकि Realme की ऑप्टिमाइजेशन मेरे को फ़िलहाल ठीक लग रही है, क्योंकि ये डिवाइस मैं जो रिव्यू करता हूँ वो मैं रेगुलर यूज में लेता हूँ। सो वो थ्री टी को मैं यूज़ करने वाला हूँ पर्सनल। सो मेरे को Realme की ऑप्टिमाइजेशन ठीक लगती है तो उसको चूज़ करूँगा मैं। वैसे पोको एफ फोर भी अच्छा है एमुलेशन के लिए, आप उसको भी ले सकते हो अगर आपको वो चाहिए है तो। Six G B RAM variant recommended नहीं है स्नैपड्रैगन 870 के साथ, एट जी बी वाला ही आप लें अगर आपको एमुलेशन करनी है। Six G B P S two gaming के लिए ठीक है, पर एग एन एस के लिए एट जी बी ठीक रहेगा, क्योंकि सिक्स जी बी में बहुत सारी गेम्स जो हैं वो रैम की तरफ से बोटल नेक हो जाएंगी, सो उसका फ़ायदा नहीं है सिक्स जी बी का। बजट कम है तो आप फ़िलहाल रहने दें, फ्यूचर में आप वेट कर सकते तब ले लेना, पर सिक्स जी बी रैम वाला स्नैपड्रैगन 870 के साथ नहीं लेना है। एट जी बी रिकमेंडेड रहेगी एमुलेशन के लिए, जो भी आप ट्राई करते हो, छोटी मोटी गेम हो या बड़ी गेम हो, क्योंकि हर गेम की नीड अलग है। बहुत सारी गेम ऐसी हैं जिनमें आपको डेढ़ जी बी रैम चाहिए होगी, बहुत सारी ऐसी हैं जिनमें ढाई तीन जी बी रैम चाहिए होगी। एट जी बी रैम वाले डिवाइस में तीन से चार जी बी फ्री बचती है।
अलग अलग ब्रांड की ऑप्टिमाइजेशन भी अलग होती है, तो उसमें कई बार ऐसा हो जाता है कि एट जी बी रैम वाले कुछ ब्रांड वाले डिवाइस में तीन से चार बजती है एंड कुछ में चार से पाँच बजती है। उनके अलग फ़ायदे एंड नुकसान होते हैं। जिनमें ज़्यादा रैम फ्री बचती है उनमें बैकग्राउंड ऐप अपने आप जल्दी बंद हो जाती हैं, बहुत जल्दी बंद हो जाती हैं। वहीं जिनमें रैम फ्री कम बचती है उनमें जल्दी से बंद नहीं होती, क्योंकि वो बैकग्राउंड में उनको यूज़ करती रहती है रैम को। बाकी बैकग्राउंड ऐप क्रैश होने के कई रीज़न होते हैं, प्रोग्राम के ऊपर भी होता है। कुछ प्रोग्राम ऐसे होते हैं जो बैकग्राउंड में रन नहीं होते हैं, बैकग्राउंड में जो सेव प्रोग्राम है वो कोई दिक्कत नहीं करते। प्रॉब्लम वहाँ होती है जहाँ पर बैकग्राउंड में यूज होता है सिस्टम। जैसे मैं कोई फ़ाइल एक्सट्रैक्ट करूँ, उसको मैं मिनिमाइज़ कर दूँगा तो बैकग्राउंड में एक्सट्रैक्ट होता रहेगा एंड वहाँ पर सीपीयू यूज होता रहेगा। और उस दौरान मैं कोई ऐसी ऐप रन कर दूँ जिसको सीपीयू की नीड ज़्यादा है एंड सीपीयू के पास इनफ पावर नहीं बची है दोनों प्रोग्राम्स को हैंडल करने के लिए, तो वो बैकग्राउंड की जो ऐप है उसको अपने आप पॉज कर देगा या फिर क्रैश कर देगा। सो ये नॉर्मल है, इसमें रैम का कोई लेना देना नहीं होता, ये सिस्टम फुल यूज़ होने की वजह से होता है, क्योंकि करंट प्रोग्राम को ज़्यादा नीड है बैकग्राउंड प्रोग्राम से, इसलिए। सो एंड कुछ प्रोग्राम जैसे व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, वो बैकग्राउंड में यूज़ नहीं करते, वो बैकग्राउंड में सेव हो जाते हैं, मिनिमाइज हो जाते हैं, उनकी एक्टिव सर्विस होती हैं जिनसे आपको नोटिफिकेशन मिलते हैं। बाकी उनको आप बंद कर सकते हो, जैसे बैकग्राउंड सर्विस आप बंद कर सकते हो किसी भी स्मार्टफोन में, तो उसके नुकसान होते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा टाइम पर, नोटिफिकेशन टाइम पर नहीं मिलेगा तो फिर फ़ायदा नहीं है। जहाँ तक है एट जी बी रैम वाला ही रिकमेंडेड रहेगा स्नैपड्रैगन आठ सौ सत्तर और कोई भी हाई एंड चिपसेट के साथ, क्योंकि इनकी नीड भी ज़्यादा हो जाती है। बड़े प्रोग्राम्स आप ट्राई करोगे, जितनी रैम डिवाइस के अंदर है उतनी रैम होती नहीं है। जैसे आठ जी बी रैम वाला डिवाइस है तो आठ जी बी थोड़ी ना मिलती है आपको, वो सेवन पॉइंट कुछ होती है, उसमें से बाकी दो G B default by system use करता है और उसके अलावा कुछ अदर सर्विस होती हैं वो रैम यूज़ करती हैं। एंड कुल मिला के ये है कि आठ जी बी वाले में तीन से चार जी बी रैम फ्री बचती है एंड कुछ में चार से पाँच बचती है। सो अलग अलग ऑप्टिमाइजेशन है जिसकी वजह से ऐसा होता है। पर जब आप कोई प्रोग्राम रन करते हो और उसकी नीड ज़्यादा होती है तो वो सभी डिवाइसेज में सेम होती है। जैसे एक डिवाइस में आठ में से चार जी बी बच रही है, दूसरे में पाँच बच रही है, तो वो रैम उतनी ही मिलेगी आपको जितनी जिसमें चार बच रही है उसमें भी उतनी रैम मिलेगी, और जि, जिसमें पाँच मिल रही है उसमें भी उतनी मिलेगी। जब आप एक सिंगल प्रोग्राम रन करोगे तो बैकग्राउंड की सर्विस को अपने आप डीएक्टिवेट कर देगा। सिस्टम स्मार्ट है, उसको ऑप्टिमाइज इसी तरह से किया है, उसको नीड के अकॉर्डिंग वो सोर्स यूज़ करता है। आठ जी बी वाला आप कोई भी डिवाइस लो, जैसे हम बोल देते हैं कि रैम मैनेजमेंट इस डिवाइस का अच्छा नहीं है, इसमें ज़्यादा रैम फ्री नहीं बचती है, उसकी वजह से सिंगल प्रोग्राम पर कभी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे पबजी गेम है उसकी मिनिमम रैम की रिक्वायरमेंट छः सौ एम बी है, और मैक्स जो है वो है one point two G B, जो पबजी मोबाइल गेम है उसकी रिक्वायरमेंट की बात कर रहा हूँ। ये रैम की मैक्स रिक्वायरमेंट है, one point two G B के ऊपर रैम यूज़ नहीं करता पबजी। बेशक आपके डिवाइस में आठ जी बी हो, बारह हो, बहुत सारे लोग आपको मिसगाइड कर देते हैं जिनको हार्डवेयर की नॉलेज नहीं, उन्हें नहीं पता है कि कहाँ पर क्या यूज़ हो रहा है, कितना यूज़ हो रहा है, तो वो आपको बता देते हैं कि आठ वाला मतलब बारह जी बी रैम वाला फ़ोन ले लो, उससे गेम आपकी स्मूथ हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होगा। बैकग्राउंड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग का यूज़ देख लो और गेम का जो भी यूज़ है वो देख लो, उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा कितने जी बी रैम आपको किस तरह के प्रोग्राम के लिए चाहिए होगी। फॉर एग्जांपल पबजी में आपको one point two G B max use होती है, तो one point two G B आप उसकी मान लो। और बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की हम बात करें तो पाँच सौ एम बी के आसपास स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ करता है मैक्स कंडीशन में, जहाँ पर आप ten eighty P ninety F P S पर रिकॉर्ड करते हो। पर रिकॉर्डिंग के साथ साथ सी पी यू भी यूज़ होता है। अगर आप ऐसा सी पी यू चूज़ कर रहे हो जिसमें इतनी कैपेसिटी नहीं है कि दोनों चीज़ों को एक साथ हैंडल कर ले, स्क्रीन रिकॉर्डिंग को भी और साथ में गेम को भी, तो उसमें लैग होगा बेशक रैम कितनी भी हो। बाकी आज इस वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो से मिलेंगे कि वो डिवाइस आ जाएंगे तो उनका रिव्यू करेंगे।